इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी वेब साइट पताएंगे जहां पे अगर आप एक्सपोर्ट का डेटा निकालना चाहते हैं तो आसानी से निकाल सकते हैं कि भारत का एक्सपोर्ट किस कंट्री में सबसे ज़्यादा हो रहा है किस रेजन में सबसे ज़्यादा हो रहा है और कौन सी कमोडिटी इंडिया से ज़्यादा एक्सपोर्ट हो रही है जिससे आज इख एइक्सपोर्टर आप प्लान कर सकते हैं और यह जान सकते हैं कि कहां आपके लिए अच्छा मार्केट है कहां बायर है तो अगर आप first time हमारे चैनल में आये हैं तो अभी subscribe कर लीजे और let's start इसके लिए आप niriya.gov.in इस website पे आ जाएंगे अब यहाँ पे dashboard हमारा इस प्रकार से दिखाई देगा यहाँ पे इंडिया का total export value आपको दिखाई दे रहा अप्रेल 23 से October 23 last quarter का कि हमारा जो export है पूरे दुनिया के compression में तो यह 242.40 billion यहाँ पे है इंडिया के export की अगर बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 200 country में हमारा export हो रहा है और इधर अगर आप region wise देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस region में कितना export हमारा हो रहा है इधर हमारे जो area दिये हुए है ये रोप, एशिया, नाफ्टा, साप्टा यह सारी चीज यहाँ पे इस प्रकार से दिया हुआ है अब अगर आप commodity wise चेक करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे नीचे आ जाएंगे यहाँ पे देखिए हर commodity का दिया हुआ है कितना export भारत से हो रहा है तो सबसे ज़्यादा हमारा engineering goods यहाँ पे फिर petroleum product, gems and jewelry, drug, organic, inorganic तो यहाँ पे इस प्रकार से आपको total share दिखाई देगा कितने percent, किस particular product और commodity का यहाँ पे share है और उसको previous data से compare भी किया जाता है कि कितना growth उस पे आया है या negative figure में यहाँ पे हो रहा है तो यहाँ से आप हर product का आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा export कितना हो रहा है अब इसके अलावा यहाँ पे बहुत ही अच्छी filter की शुविधा दे गई है अगर आप पुराना data यहाँ पे देखना चाहते हैं तो देखें यहाँ पे year में आप select कर सकते हैं आप financial year 2022 ते इसका देखना चाहते हैं तो यहाँ से आप select कर देजिए उसके बाद यहाँ आप financial year select कर देजिए अपरेल 22 से अब मार्ट 23 तक अब यहाँ पे region wise भी आप कर सकते हैं जिस region में suppose आप किसी अफरीका में ज्यादा export करते हैं करने वाले हैं या करते हैं आपको वहाँ का data देखना है तो आप region select कर लिजे otherwise all region रहने देजिए region के बाद यहाँ पे आप country भी select करके देख सकते हैं specific कि किस country में कितना export यहाँ पी हो रहा है उसके बाद यहाँ पे आप commodity wise भी search कर सकते हैं तो यह filter बहुत ही काम के हैं जो लोग export import के business में जुड़े हैं या जुड़ने वाले हैं उनके पास एक यहाँ से data मिल जाता है कि क्या particular market है कितना export हो रहा है कहां हो रहा है किस country में हो रहा है तो यह सारी चीज़ जब आपको मिल जाती है तो आपको planning करने में easy हो जाता है और आप उसके हिसाब से अपना plan कर सकते हैं कि आप किस particular product और commodity में deal करने वाले हैं तो यहाँ पे देखें लाश्ट अगर year का हम देखें तो यहाँ पे 443.72 billion का हमारा पूरा export था और किस किस location में हुआ है तो इस प्रकार से आप जाएंगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा तो हमारा जो engineering goods है वो almost आप में है यहाँ पे देख सकते हैं लगवग 24% we are exporting engineering goods and second में हमारा petroleum product है 20% third gems and jewelry and fourth organic क्योंकि organic का बहुत ही demand है केवल इंडिया में ही नहीं पूरे दुनिया में तो अगर आप कोई startup करना चाहरे हैं और organic product export कर सकते हैं तो आप करिए इस पे बहुत ही अच्छा growth है तो होग यहाँ से आप भारत के export का data आसानी से निकाल सकते हैं उसका share जान सकते हैं और अपने planning कर सकते हैं अगर किसी भी प्रकार के आपके मुन में question है तो आप नीचे comment करिए and मिलते हैं next video के साथ तब तक के लिए good bye